प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज मन की बातकारिक्रम में कहा कि रियो की गुंज कुस दिनों बाद हमारे कानों में गुंजगी। प्रधान में गुंज हमारे कानों में बार बार गुंजने वाला है। परिवार ने आरुप लगाया था कि विधायक के करीबी रमेश भारद्वा सोनी को विधायक के कहने पर परिशान कर रहा था। इससे तंगा कर सोनी ने आतम हत्या कर ली। विधायक की ग्रफतारी के बाद आप नेता अशुतोष ने ट्वीट कर कहा एक और आप विधायक ग्रफतार क्या मोधी पागल हो गए है। क्या उन्होंने अपना दिमागी संतुलन खो दिया है। अस धर्म हो सकता है। सुजेवाला ने इस सवाल भी उठाया क्या मनोहर परिकर का काम भायती पाकिस्तान जैसे हमला करने वालों की रक्षा करना है या अपने अभिनेता अमिर खान जैसे अपने देश के नागरी को धमकी देना है। दिली के सबी सरकारी स्कूलों में एक साथ पैरेंट्स टीचर्स मीटिंग आयुचितोने के बाद डिप्टी सियाम मनीश सिसोधिया ने एक चुठी जारी की है। अभिबाउकों के नाम लखी चुठी में सिसोधिया ने कहा कि बच्चों के भाउश्यों के उसदाने में टीचर्स के साथ पैरेंट्स का भी अहम योगदान है। उन्होंने कहा Parents Teachers Meeting का ये पहला उसर था, इसका मकसद है कि बच्चों के बहतर विकास के लिए Teachers और Parents के बीच सीधा समबाद हो, बच्चों के सपनों को पूरा करने के लिए आप मेहनत करते हैं और साथी टीचर भी, हमारे स्कूलों में Teachers के टैलेंट की कमी नहीं, बस थोड़ा पढ़ाई के माहोर व्यवस्ताओं को लेकर कमी है, शी सोध्या ने वादा किया है कि सरकार स्कूल में स्वीधा ए प्राइवेट स्कूल से बेहतर बनाएंगी, प्रिंसिपाल और टीचर्स को अंतरा स्ट्रे टेनिंग दिलाई जा रही है, कल यानिश अनिवार को दिली सरकार ने स्कूलों में पीटियम यानी पैरेंट्स टीचर्स मीटिंग का आयोजन किया था, लेकिन इस मीटिंग के बाद एक तेरा साल की लड़की ने खुदकुशी कर ली, पस्चिम दिली के ख्याला इलाके में ग्याला साल की बच्ची करिश एक स्कूल की तरफ से की गई शिकायत की जानकारी मिलने के बाद दर के मारिस ने खुदकुशी कर ली, करिशुमा पस्चिमी दिली के ख्याला इलाके के स्कूल में साथ एक लास की छात्रा थी, घरवालों का कहना एकी पहले भी स्कूल वाले बच्ची को मारते पिड़ते थ टीम इंडिया के गेंदिवाजों ने पहले दिन में जुबान टीम को पहली पारी में महज 119 रन पर समिठ दिया। G20 शिकर सम्मेलन में शामिल होने के लिए सितंबर में चीन जा रहे है प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी यहां चीनी राष्ट पती शी जिन पिंग और अमेरिका की राष्ट पती बराक ओबामा से दिव पक्षे वारता कर सकते हैं। इस नेशन इवार को कहा कि साओधी अरब और कुवेत में सैकडों की संख्या में भारते बेरोजगार हो गई। और विदेश राज्य मंत्री वीके सिंग इस मुद्यों को फिलजाने के लिए साओधी अरब जाएंगे। सुष्मा ने ट्वीट किया साओधी अरब और कुवेत में बड़ी संख्या में भारती अपनी नोक्रिया गवा चुके हैं। जोकताओं ने वेतर नहीं दिये और अपने कारखाने बंद कर दिये। ये भी कहा कि कुवेत किस्तिती नियें तरन लायक है लेकिन साओधी अरब किस्तिती काफी खराब है। गंगा में 4,200 करण रुपे की बहु परतिशिक्त जल परिवेहन पर योजिना पर चीन ने अपनी अनापत्ती दे दी। वर्ल्ड बैंक की और से इसके लिए चीन के वितमंत्राले को पत्र वेजा था। चीन के इंटरनेशनल फाइनेंशियन इंस्टिूशन डिविजन एक के यंग युवानी जी ए ने वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर को संबोधित पत्र लिखकर योजिना पर किसी प्रकार की आपत्ती ने होने की बात कही है। जल परिवेन पर योजिना के लिए विशु बैंक के ने बंगलादेश और नेपाल से बी नोसी मांग की है। इन खातों में 90 लाग उपैस अधिक की राष्टी जमा है। अंतराष्ट्रिय मादक प्रदात सरगना और उसके सयोगी विख्की गोस्वामी से जुड़े मामले में मम्ता को पहले ही मुख्या अरोपी बनाया गया है। एक वरष्ट पुलिस अधिकारी के नुसार इस मामले की जात के हिस्से के तोर पर सभी आठ बैंक खातों को फ्लीज कर दिया गया है। क्योंकि ऐसा संदे है कि उनकी पोपर्टी और बैंक खातों से ड्रग रैकेट को मदद मिली थी। ISF के जवानों ने दोनों को अलग किया। इस हाथसे के बाद सांसद शशी कला पुश्पा ने कहा मैंमा के खिलाफ कुछ नहीं सुन सकती। तिरूची शिवा ने हमारी नेता पर कमेंट किया था। वही डियम के सांसद तिरूची शिवा का रोपैकी सबसे पहले शशी कला ने उनके खिलाफ कमेंट किया। जब उसका जवाब दिया तो उसने सरयां थपड मार दिया। पहले से सरकार के पास बुरहान वानी के एक पोकर नाग एंकाउंटर की ख़बर होती तो सुरक्षा एजनसी और पुलिस प्रिकोशन लेती। जब मुकश्मीर में आतंकों कि खिलाफ जारी उप्रेशनों का तरीका एक ही होता है और अगर कोई आतंकी सरेंडर नहीं करता तो उनसे निपटने का तरीका ऐसा ही होता है। गोरतलावेकि से पहले जब मुकश्मीर मुख्यमंतरी में अभुबा मुफ्ती ने शिरी नगर में पीडेपी के फाउंडेशन डे पर कहा था कि सरकार उस रुक्षा एजनसी को एंकाउंटर में बुरहान वानी के फस्से होने की ख़बर नहीं थी और अगर ऐसा होता तो सर का चांस ले सकती थी की गुलामी में बाबा साहब के मुव्मेंट को आगात पहुचा रहे हैं मायावदी के बोध्रम अपनाने की अठावले की सला पर भी कहा कि जब समाज जागरूप हो जाएगा तब कांशी राम की इच्छा के मुताबिक करोडों लोगों के साथ बोध्रम अपनाऊंगी और स्टिफे की मांग की है उन्होंने कहा कि आज पूरे प्रदेश में सपानेत पबलिक की जमीनों पर कब जाकर रहे हैं और उन्हें मुख्य मंतरी का खुला संग्रक्षन हासिल है महापोरूप चुनों में जनसबा को संबोधित करने मुरादा बात पहुचे केशो पर साथ मो अधिक धोके बाज सीएम है उन्होंने बेरोजगारों किसान और व्यापारियों समेथ समाच के हर वर्ग को धोका दिया है बोले प्रदेश में चारों और गुंडाराज और भैका माहोल है देश के अलग-अलग हुस्सों में भारी वारिशे से तबाई के खबरे लगातार आ रही है ओडिशा में शनिवार को अकाशिये विजली गिरने से अलग-अलग हिलाकों में कम से कम 27 लोगों की मौत हो गई जिसमें तीन दर्जन से अधिक लोग भायल होए हैं सबसे ज्यादा नुकसान भध्रक जिले में हुआ है यहा आठ लोगो के मौत बिजली गिरने से हुई मुख्या मंत्री नवीन पटनायक ने बारिश और बिजली गिरने से लोगों के मौत पर दुख जताया है उन्होंने धिकारियों को प्रभावित लोगों के परिवारों को मदद पहुचानी का निर्देश दिया है फुक्य मंत्री ने बिजली गिरने से मनने वाले लोगों के परिवार वालों के 50-50 हजार उपै की मदद का एलान किया है बाला सोर में साथ, खुर्द में पांच, मयूर भंचु में तीन और केंदर पाड़ा, जाजपूर नायागड जिलों में एक-एक व्रक्ति की मोत हुई है